दीरे दीरे इसमें और सुधार होने वाला है और आज जब मैं बंदे भारत ट्रेन को बनाने वाले चिन्ने में बन रही थी उसके बनाने वाले सारे एंजिनियर, वायरमेंड, फीटर, इलेक्रिशन इन सबसे मिला और मैंने उंको पुझा बोले साहब आप हमें काम दीजिए मेरे देश के इंजिनियर्स, टेक्निशन्स, इनका ये आत्मे विश्वास, उनका ये भरोसा मुझे इस बात पर विश्वास से कहने के लिए प्रेडित करता है कि देश इससे भी तेज गती से बढ़ने वाला है अगर आप अपने बच्चों को पैसे का पार्ट नहीं सिखाएंगे तो पैसा कमाने के बाद मैं हो सकता है वो आप कोई बेच दें सावधान, फ्रीडम आपको डाउनलोड करें, बच्चों को पैसे का पार्ट कैसे पढ़ाना है सीखिए सफर कर पाएंगे, मैं एक बार काशी से स्टेशन पर पूछ रहा था, मैंने का अब बंदे भारत ट्रेन का क्या एक्पिरिंस है बोले सबसे ज़्यादा टिकेट बंदे भारत की जा रही है, मैंने का वो तो कैसे संबह हुआ है बोले सब गरीब लोग इसमें जाना पसंद करते, मद्दूर लोग जाना पसंद करते मैंने का क्यों? बोले सब उनकी दो कल्प लोजिक है एक लगेज काफी अंदर जगा है ले जाने के लिए और दूसरा इतना जल्दी पहुंच जाते हैं कि जाकर करते हैं तो उतने घंटे प्रिकट का जो पैसा है वो भी निकल जाता है ये बंदे भारत की टाकत है साथियों, आज इस अउसर पर मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहता है कि डबल इंजीन की सरकार का लाफ कैसे आमदाबाद प्रोजेक को मिला? जब बोटाद रेल लाइन का ओवरहेड स्पेस मैट्रो प्रोजेक के लिए इस्तिमाल करने की बात आई तो केंद्र सरकार ने तुरंत इसकी मंजुरी दे दी इससे वातना ओल्ड हाइकोट रूट की मैट्रो का काम तुरंत ही शुरू होना संभव हो सका अमदाबाद मैट्रो पर जब मैट्रो पर काम करना हमने शुरू किया तो रूट ऐसा प्लान किया गया जिससे गरीब से गरीब को भी लाब हो यह ध्यान रखा गया कि जहां पब्लिक ट्रांस्पोर्ट की सबसे ज़्यादा ज़रूत है जहां सांकरी सडके पार करने में बहुत ज़्यादा समय लगता हो वहां से मैट्रो गुजरे अमदाबाद मल्टी मोडल कनेक्टिविटी का हब बने इसका पूरा ध्यान रखा गया कालूपुर में आज मल्टी मोडल हब बनाया जा रहा है यहां ब्यार्टी स्टेशन के सामने ही और ग्राउन फ्लोर में सीटी बसे खड़ी होगी टैक्सी और प्राइवेट कार के लिए अपर फ्लोर में सुभीदा रहेगी सरस्पूर एंट्री की तरफ नया मेट्रो स्टेशन है और हाई स्पीड रेल स्टेशनों को भी ड्रॉप और पिक अप फार्किंग जैसी